ओम्माण। धर्मसबामा विराजमान परम्पुझ आचारी भग्वन्थ आने मुनी द्वयना चरंगमलोमा भाव पुर्वक कोटी-कोटी वंदन मंचस्थ विराजमान सर्वसंत धर्मात्माव महानुबावने भाव पुर्वक वंदन समस्त धर्म प्रेमी अध्यात्म प्रेमी साधक मुमुक्षु भाई बैनोने आत्म भावे प्रणाम संत कबीर जी कहे जह पारस में अरुसंत में एक अंतरो जान वो लोहा कंचन करे ये करे आप समान पारस अने संत मां एक मोट्टो अंतर छे पारस लोढाने सोनों करी शके पण पारस नहीं करी शके पोता जेवो नहीं करी शके पण संत नहीं विशेशता छे कि संत पोता ना सेवक ने संत जेवो इटले पोता जेवो बनावी देचे आ ताकत कोई मा न थी एवा अध्यात्म निष्ट ज्यान मुर्थी प्रेम मुर्थी अध्यात्म मुर्थी परम श्रधेय संत श्री आत्मा नंजी आप श्री ना चराण कमलमा आ देधारी ने लगभग बार वरस्तो अत्यंत प्रत्यक्ष सेवान आउसर मुल्यों छे आप श्री नो वेक्तित्व बहाया भ्यंतर ते विशेतो आखो आप म्यूजियम बनावी ज़ एटला माटे चे पणा वश्तु इटला माटे की धी के आप श्री ना जीवन थी प्रिरित्थे ने योग्यतावाला अनेक जीवो तो पारस बन्या कोईक जीवो सुवर्ण बन्या प्रकारना जीवो पुझ्य साहिब श्री ना जीवन माँ आवे है पुझ्य साहिब जीनो जे अंतरंग जीवन एने हो एकज घटना थी आपने समक्ष रजुकरिस आवो जीक मोटो सभा चालती थी आज सभा आती लगभग आमा जेकला उपस्तित छे एमा थी 80 परसेंट इस अभामा उपस्तित हता अंतर एटलो होतो कि आजे त्यारे मोटो आम छे त्यारे मंच पिली बाजु होतो एटलो जनतर होतो अने इस सभा में मस्त फंक्षन चलतो तो गीच संगीत अने हो आप श्रीनी सेवा मा बैठो तो नीचे अने पच्छी मने कानमा की धू ये सब नाटक चल रहा है ये सब नाटक चल रहा है आवी भाव दशावडो पुरुश आ कालमा मलवो अत्यांत अत्यांत ने अत्यांत दुल्लक्ष सामाल लोकोन सामल नेम था है कि आमें बदा नाटक करिये छी पड़ तामें उच्चा जैनी जो तो बदू नाटक चे आ उच्चा यो साहेब जी क्यारे पन नीचा थाईनी जिव्याज देती एटला उच्चा थाईनी जिव्याज छे के घणा लोकोन तो समझ मज न थी आया एटला उच्चा हता पन एटला नीचा रईनी जिव्याज छे कि कोई कल्पना नी करी शके के आपड़े साथे रईनी कोई इवी उची भाव दशामा जिवी शके छे सतत चेतन्यनी जागरती आ साहिब जी नो एक शब्द मा एक पंती मा परिचे छे कोई क्षण इवा ने होए कि चेतन्यनी जागरती नहीं होए अने अमारो आज प्रहत्नेमनो जोवान होए साहिब जी विश्वधर्म महासबामा व्याख्यान करू इक गोरवनो विशेच देश विदुष्मा धर्मय आतराग इक गोरवनो विशेचे बद्धी वस्तु अत्यन्त गणी पुस्तोकों लखी गोरवनो विशेचे पड़ आज साहिब जी नो असली व्यक्तित्व नधी साहेव जी नो असली व्यक्तित्व एमने पासे रहे त्यारे खबर पड़े एमनी जी सहज था, निखालस था गणा लोकों एमने जानता रहे पर आज स्वधी सेलिब्रिटी नथी बन्या एमने कोई पण इजीली मली शके छे, कोई साथे बेसी शके छे आएमनो एकदम नेसरगिक जीवन छे, इन नेसरगिक जीवन तत्व प्राप्त करवाना इच्चुक मुमुक्षुवने अत्यंद प्रभावित करी जाईचे, और घणा बधा जीवने आवस्तु सपर्ष करीचे हो जीवन मा कल्पना करतो, क्यों आश्रम होय और आश्रम मा संत क्यवा होय तो हुँ जारे यहां आयो त्यारी मनी, इजी कल्पना होती एक पुराणी कल्पना होय आपने रामान महामवरत जुई इटले इक कल्पना अनुसार कोई विक्ती आपने मले, पछी आपने कोई आपडू रे, सर्व समर्पन थाई जाईश्युदु आवा संत ने आपड़े उलखी शकिये, उलखी औने आपड़ेमना दास बनी शकिये, दास बनी शकिये, आवो अंतह करण आपड़े करिये, तो आपड़ेमने आपश्रीने जीवन जाकी थसे त्यां जेजे वस्तू आपन जोवा मल से, इब बद्धामा साहीब जी नि आत्म निष्ठा जोवा मल से, किमके साहीब जी रुची छे, इम मात्र आत्मा मां छे, बिजि कोई जग्या रुची न थी नहीं एमनी दरेक वस्तु माज़ुआ मलसे बले तो एमना वचन होए के एमनी पुस्तक होए के कोई पन वस्तु पन आत्मनिष्ठा अवा आकालना विरल काल जई एवा धर्मात्मा संत महात्मा ने एक भजननी बेपंक्ती थी वंदन करी और वक्त भी पुरुपरुश्वुण। मैं संतन को दास जिनों ने मन मार लिया मैं संतन को दास जिनों ने मन मार लिया मैं संतन को दास जिनों ने मन मार लिया मन मारी तन वश किया किया भरम सब दूर मन मारी तन वश किया किया भरम सब दूर। बाहर तो कच दी सतनागी भीतर जम के नूर। मैं संतन को दास जिनों ने मन मार लिया मैं संतन को दास जिनों ने मन मार लिया मैं संतन को दास जिनों ने मन मार लिया अभी तिव्या विभुती ने अथ्यान्त अथ्यान्त भक्ति पुरिवगजeka अपले नमस्कार करिए न्यों शांते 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 हो अधर ने कुझ्या व colonialोädी द्वास्वारा पुझ्या गुरुझ्या खिय्क्या विभुती ने अनेक honour अनो संक्षिप्तमा पन गहन ताथी विहंगा वलोकन करावता उद्वोधन बाद हावे अदरनिया सन्यासी संत स्री शुक्देवा नंजी अपने प्रासंगी उद्वोधन करसे आप स्री तथा अदरनिस्री अंसाबा साबर काठाना भालूस्रना गामे प्रसिद्ध योग वेदांत आस्रमना अधिश्ठाता तरीके वर्सोती स्वापर कल्यानना पथ पर साधनाबई जीवन यतित करी रहा चुक्द आप स्री वेदांतना विशेश अभ्यासी आप स्री अध्यात्म अने व्यसन मुक्ते नू अभियान चलावी वाइब्रांट सामाजिक ज्यागरुती द्वारा प्रशंस्तनिय अने अनुमोधनिय प्रवड़त्ति करी रहा चु पुझ्या श्री तता आसंस्ता साथे आप स्री वर्सोती जोडायला चु आवा आदरनी स्थान्य श्री शूकदिया आप स्थान्य शुक्त्र तत्रे ने यह इच्या चु आप है स्थाद गुरू देवतो की जाह के प्रशान के स्था पर बिराज मान आचारिये भगवन्तो ये मनों नमस्कार करूँ जे सभामों बिराजमान सर्व ममुक्ष भाई बेनो आज अमने कुबा आववा माटे थोड़ावा जाब ज़िए बाउज अतिश्य आनन्द तो ये एनू येज कारण तो के ओगणी सोन ब्यासी थी परंपुज्य साइब जीना आमे परीचे मौ आयाए ये वकद तो सुरज्जी पनाईयों नहीं गणा वर्सों सुधी अमें साइब जी साथे साबरकोठा ना तमाम गामडा ओपोते गम्रोडी ना खेलाए है हजारों नी संख्याओं मों साइब जुनू प्रवचन सांभड़वा मात्रे आवता लोको दस त सज्जार मानस नी मेद्नी पोते उपस्ति थती एमे मारी नजरे जोईलू शे साबरकोठा नी पवित्र भूमी नी हज्जारों मानस ना रदेनों पल्टों करी वेसोनों मों थी निवरूत करी अध्यात्क ना राहे पोते साहिब जीय पोते चड़ाएला एवा परंपज्य गुरुदेवना चड़ों मोहु नमस्कार करूश्वे ये तो मारी नजरे अध्यात्विक रामाने प्रसंग आवे छे भगवार रामचंद्र पोते लक्ष्मन जी ने कहा चेक लक्ष्मन जल में तीर्थ अन पाशाल में मुर्तियो एद देवता नथी युँ नथी कहतो पन मारा संतो मों नेमों घणू अंतर छे तीर्थों नुगणा काल सुधी सेवन करवा थी मानस्त पवित्र करे छे पन परंपुज्य आत्मा नंजी महराज जेवा संतो तो दर्शन मात्र थी आपन पवित्र करता है भार्दवाज उसी जर गंगा स्दान करवा माट आवे छे तो गंगा दी 25 पकतियों उपर आवे छे भार्दवाज उसी के छे कि मां दुनिया ना लोको जर तमारी अंदर स्दान करवा माट आवे तार तमें जें वहता हुआ यह मज वही रहा सो अन्यों स्दान करवा माट आओ तो आटला बदा तमें उपर के मां आवे छे तो गंगा जिमाती ध्वनी आवाशक बेटा दुनिया लोको मारी अंदर पाप नाखवा आवे छे जार तू तो मनिय पमित्र करवा माट आवे छे शुरज जी बात करी एक शण प्रहिवी नतिज नती शाहिव जिनी को चेतन साथेमनों लगाव नवे ब्रह्मर्शिवस्ष्ट महराज जारे काग भुसंडी ने मलेच तैर काग भुसंडी फोतानों अनुभव केश मेरू पर्वत आदी मेरू पर्वत्नू चलायमान थतों में जोयू छे विश्वनों तमाम वायू बन थतों में जोयू छे गंगा अधी नदियो ना प्रवाव अटकता में जोयाच पड़ मारी सहस समाधियनों भंग ठोवो यू आज सुधी मन कदी सांभरतों ना थी एदशाना साहिब जी पोते हताए इतली अमनी निर्मणवानी हस्तों चेरो आज सुधी मने लगबग 20-25 वर सुधी अमना साथे सानिद्यमों रवानों मन मोकों मलेलो 25 वर सुधी एवना मुक्ति एक पने वो शब्द कदी आयलों में जोयो नहीं कोई ना दिलने दूख थाए सदाय परसंद चेरो शांत गंबीर मुख बुद्रा एवना सत्संग थी आखी सभापोते तरवोड थाई जती है एवा पवित्र परंपुज्य ब्रह्मनिष्ट ब्रह्मसोत्रिये सद्गुरुना चर्णव आपने वंदन करिये चिये रामचंद्र पोते लक्ष्मन जी नहीं कैसे लक्ष्मन सद्गुरुन इश्वर में शू फरक्षे इश्वर जिवोना कर्म प्रमाने फड़ा आपवा छे पर जिवना माथा उपर जय जन्म मरन्नों कागर पड़े ओछे एक कागर फालवानी शक्ति इश्वर मन नथी एशक्ति सद्गुरु मों छे कोई केसे गव लोग स्थेश्ट छे कोई केसे कैलास लोग स्थेश्ट छे कोई केसे स्वर्ग लोग स्थेश्ट छे पड़ेक मातमा तो कहे छे कि आप पृत्वी ती उत्तम कोई लोग श्रेष्ट चाज़ नहीं कि आप पृत्वी ना गोडाव पर तमनों सद्गुरु मड़े छे वैकुट में तमनों सद्गुरु मड़े नहीं है जीवन इश्वर मोजे वियोग भाषो छे एश्योग थवाना साधनों तमना पृत्वी पर मड़े छे यह शास्त्र मड़े छे सत्चंग मड़े छे साधना करना करवानी रीत तस्व महापुरुषों मड़े छे एव वैवस्ता स्वर्गम का विकुट मोँ अती नथी है एटले वा महापुरुष्णा सानित्यमों जैर आपनों अभ्यास जागे छे तमे कोई जंगल मों फर्वा माटे गया होई इत्थी एकाद किलोमीटर कोई मरेलू पसू पड़ी होई फद्फदी की वह बिल्कुल दुर्गन मारती वह जवर्जस इना रोम रोम किडा पड़ी गया होई और एब आजुती पवन आव तेनी दुर्गन तमारा नाक सुधी आवक नाव एक गंद शाना उपर बैसिन आई जैसे गंद हवा के रथ पर चड़कर नाक तक पौश्ती है वैसे व्यक्ति अभ्यास के रथ उपर चड़कर स्वरूप तक पौश्ता है जैर चितनी इंदर जैर अभ्यास जागे छे ताद्धे भावपुते खतम थाए छे सतत जोडान शास्त्रकारों बे प्रकारना साधन लखेश अंत्रंग अन बहिरंग तीर्थ यात्रा देवदर्षं ए बदा बहिरंग साधन छे व्रत्तिनू चैतना आत्मा साथे जोडान ए अंत्रंग साधन छे जो तम न अंत्रंग साधन हाथ लागी वोई तो भाईरंग साधन में पड़वा जेव न थी अने साथे साथ ए पणवाद छे कि जो तम अंत्रंग साधन हाथ ना लागी वो तो भहिरंग साधन छोड़वा जेवू पण न थी थाड़ी साप करवानी परक्रिया ए भहिरंग साधन छे अन साप ठेली थाड़ी मों लाड़ू पीर्शिन जमी लेवो ए अंत्रंग साधन छे गाड़ी साप करवा जुदी छे अन साप ठेली गाड़ी मों बैसाईन मुसाफरी करवी ए पणवात आखी जुदी छे एक गाम्ला नी घटना हूं तम नक्यों अत्तारे प्रथा गाम्ला ओम अच्छे पास हो ठंडी में तापनू करनी ताप पानी है एक पती-पत्नी ओश्री में तापनू करनी पोते तापता था कोई कारण सर वे पती-पत्नी ने पोते रिष्णू थेलु है जो रिष्णावीन मनावी अपन ग्रस्ता असर मोटो लाओ छे पास आयों उत्मन कि वे बन्ने अबोला लिधेला रिष्णू थेलु वटले एक बिजान बोलनी एक बिजान दर्ष्टी पना पने नहीं बन्ने जना साम साम बेशन तापता था यह मुझे पूरु शतन यहनी बाजू में एक रुमाल पड़ेलो तापना महती एक अंगार उड़ी और पिला रुमाल उपर पड़ेलो रुमाल सड़कवाल आगयो डोडी नजले नी पत्नी जोई जी रिष्णू उत्यू बोलवान तो नो تو अभूल अली ठेला इले पत्नी शो कैसे कि अला जाने बला जाने किसका रुमाल जलता है इत्ले पेला पतिये एले पड़ेलो पäs्यो को लड़ती है जगरती है але गर की कबर तो रखती है मनसुर कैसे अगर है जो शोक मिलने का तो हर्दम लो लगाता जा हर्ता फर्ता बैस्ता उठता सुधा तमारी व्रत्तिनु जोडान चैतन साथे करियू को नथी करियू आ महत्परी साजना छे जो व्रत्तिनु शाधन चैतन साथे तमें ना करो व्रत्तिनु जोडान चैतन साथे न करो एक पॉइंट तमना आपू एक नानो बालक पांच वर्ष नो एना पिता साथे अम्दावाद गेलो साथे नो फूल ट्राफिक आया लोकों नो रोल क्रोस करें सामें जहूं तू साथे नो आटलू ट्राफिक जोईन पर लो बालक गभ रही कियो कि सामें के विर इतना चैश्यू इना बाप में की दू कि तुमारी ओगड़ी फकड़ी ले छोकराई जो बापनी ओगड़ी फक पर चितनु जो डान जो चैतन साथ है थाई जाए तो तमारी बद्धी तकलिफ़ों दूर थाई जाए एक चार रस्ता आउपर एक पोलिस वालो एक पोलिस पते चौकी करतो हुए त्यों थेने एक अबजो पतिवा शेटनी गाड़ी निकड़े तो सामन्य पोलिस अबजो पतिवा शेटनी गाड़ी रोका कि ना रोका अवा शेटना तो तो अवा किटला होना करता उंचा पकरदारी इल मानसों छे पर एक सामान्य पोलिस अब जो पतिवा शेटनी गाड़ी रोकसे नुकारने छे कि पोलिस नी पासर सरकानी अनंत शक्ती पड़े ली छे आ चितनों जो डान जो चैतन साथ थाई जाए तो चितनी पासर आत्मानी अनंत शक्ती पड़े ली छे विवान दिक्री विवान दिक्री, कुमारी दिक्री गमेतना साथ सबं जोड़ी शकर नहीं प्रमात्र केवाती ना बन ये ना ये जग्या लगन थाई जाए तो बीजा सबंद आटोमेटिक छोड़ी दे आव रत्तिनु जोडान जो चेतन साथे थाई जाए तो संसानों कष्चरोफ होते आटोमेटिक अंदसी निकड़ी जाए शे तो छेल्ले वात इतलू कईशू आपने कईशू कर तमें तमारा स्वरुप में जेतलू जीवो इतलू तमारू जीवतर साचू शे ब्रह्माना के महां बार्णू विच्ञार चा पर अंधनु विच्ञार शेक लिए आंक बार्णू जो पर अंधनू जोई शेकस कान बार्णू सोंबड़एछे पर अंधनू संबड़ी शेकस दूबंौकेश конц बनाई छी एनि तम्हें अंतर्वुक करवानों प्रेत्न करश्यों तोस्थ से अपने आप कुछ नहीं होता इना मेड़े कश्यू बनचे नहीं हो इतने यह महापुरुश्यों कहें छिल्ले कश्टूंकी बाद कर दी उच्छू वालनी की रामाइन ना स्लोको 24,000 छे अनेक रामाइनों भेगा करी एकनास्थ महराज एक भावार्थ रामाइन बनाई हो छे एना स्लोको छे 48,000 एम एकनास्थ महराज एक अद्बूत प्रसंग लखे हो छे प्रसमर द्रह्यों कि रावननी फत्नी स्थिता जी ना धिन थाती न थी नथी तू यो उपाए बताल कि स्थिता जी मारा धिन थाए गाट नाखे रावन के सब्सक्राइब कऱे ट्यारी कोवब करने केसे रावन तो तो माया वीची तुँ नकली राम बनें जा को एला सिता तन राम समझिन अपने ही ले छे तर रावन केसे एपण में करी जोईू जारू नकली राम बनुछू तरा खुविश्वमन मा जेऊ लाग छे त्यारी पोते ओंप करने कैसे गारे मुरक एक नकली राम ना स्वरुपनू आटलो पजो प्रभाव छे तो असली राम स्वरुपनू कितलो प्रभाव छे अन नकली जगत आतलो तमनो मन मोहक लागे छे तो जगतनो अधिष्ठान जे चैतन ने परभ्रम एक अटलो महान छे तो सज्जयनो आजना पवीत्र प्रसंग मों परंपुजय सहेब जी आत्मान ना चड़ण मों नमस्कार करी अन मारी वाने पोते विरामा पोचू सद्गुरू अधिवकी जे अधरनियस्री संस्रेशुक देवानन जी द्वारा भाववाही संदर्सन्य अमुल्यता अने महात्मय प्रस्तूत करता तता साथे साथे अलवास्मा पती पतने ना तापना ने ब्यावारिक अलवास्पुरून समझ आपता सुंदर उद्बोधन बाद अवे अधरनियस्री अंसरबाने प्रासंगिक अने स्वंक्षिप्त संबोधन लाप अप्वा माटे विनंती करिशू झाल सद्गुरू भगवान की जय परमकृपालू देव की जय पुझ्यात्मानंद जी महराज की जय तो स्टेजी पर विराजमान परम्पुझ ब्रह्म निष्ट ब्रह्म सूत्रे वा भगवंत आचारियस्री यो तथा यादेवी सर्व भूतेशु शक्तिरूपेण संस्रिता नम तच्से नम तच्से नम तच्से नम तच्से नम तच्से नम तच्से नम नम तथा समय नो भाहुवा थी बधाना नाम लई शक्ति न थी, पन हालमो जा प्रे प्रतक्ष दर्शन करी रहाए छे वा परम्पुझ्य स्री ब्रह्मचारी स्री सुरेज जी तथा गायक वरुंद बैनो ने भाईयों सहेब जी विशे प्रम्पुझ्य स्री शुक्देवान जी गणों बदु कहियों छे, समय नो भाहुवा थे हों कई-कई शक्ति न थी, पन सहेब जी ना गोणों नो भनान करवा माटे आपनी पासे कोई शब्दोद न थी, मात्रेमने रदैना प्रेम्थी नस्तक जुकावी अ पन होई, सुन्दर शरीर होई, घरम सुन्दर स्त्री होई, कीर्तिनो धजागरों चारे बाजु चड़े होई, पन जो चित परमात मामों न चोटी होई, तो आ बदु एकड़ा वगर ना मेंडा जेवोची बाबाजी आगर पन कहें छें, के चतुराई चुले पड़ी दीक पड़ेव आचार, तुलसी हरी भक्ती बीना चारों वरण चमार रामक्रिष्ण प्रमंस पन कहें छें, के स्त्री पुत्रादिक सारू लोको गड़ा भरीने ओंसू सारे छें, धन सारू लोको अंसू नी नदियो बहावे छें, पन परमात मा सारू कौन एक टेम पुए पाले छें एटले विशयी पुरूष्णनू विशय प्रत्तेनू खेंचान, सती स्त्रीनू पोताना पती तरफेनू खेंचान, अने मातानू बालक प्रत्तेनू खेंचान, आ त्रण गणू खेंचान भेगू थाई, अने जो परमात मा पर आवे तो परमात मा अवश्य प्राप्त रामक्रिष्ण प्रमान्स प्रमात्माना प्रेमना नशामों अहर निचक्चू रहता अने तेवो जारे बाहर निकड़ता तारे लोकों कहता के पागल प्रमान्स आवियो पागल प्रमान्स आवियो तेरी प्रमन जी बाड़क नी जे महस्तों अस्तों कहता के तमारी वात साची ची आखो संसार ए एक पागल खानों ची कोई स्त्री माटे पागल चे कोई धन माटे पागल चे कोई सत्ता माटे पागल चे होँ पन पागल चुँ पड़ इटलू के होँ परमात्मा माटे पागल चुँ तो महापुरूशो कहें छे कोई वैग्णाने खगोड विश्यनी शोद करतो होई अने कदाच एनू चीत जो कोईना साथे राग द्रेश मों जोडाई होई तो श्युए खगोड शेनी शोद करी शक्षिए जो भौतिक सिद्धी प्राप्त करवा मांटे राग द्रेश्थी मनने हटावू पड़े छे तो परमात्माने प्राप्त करवा मांटे तो अवश्य राग द्रेश छोडवाज पडशी। कारण कि जे कष्ट सहन करवा तैयार नती ए लक्षनी प्राप्ती करी शक्तो नभी इटले जो स्वरूप लक्ष प्राप्त करवु होए तो प्रतम वैराज्यनी जरूर जी वैराज्य एटले मात्र प्रुथ्वीना भोगो प्रत्यज नहीं परण ब्रह्माना लोग सुधीनो वैराज्य एटले कोईनी साथे राग पण नहीं और कोईनी साथे द्रेश पण नहीं कारण कि जो राग हशे तो एनी अंदर तमें फसाई जवान अने जो द्रेश हशे तो चित्म जलन थवान एटले जो जन्म मरण ना चक्कर मती छूटवू होए आत्म प्राप्ती करवी ह तो राग ने द्रेश बनने छोड़वा पड़ छे कारण के मानस जेटलो राग थी फसाई छे एटलो जे द्रेश थी फसाई छे एटले आत्म प्राप्ती माटे अने राग ने द्रेश ये बनने अंत्राय रूप छे एटले गोश्वामी तुलसिदाजी महराज रामचरित म मारस मों कहें छे कि आपना महाँ पुरूषय परमात्माना बेस्वरूपो नू वड़न करिए शाकार ने निराकार तो घोस्वामी तुलसिदाजी महराज रामचरीत मारस नी चोपाई मों कहें छे बिनो पात्चाल ये सोना ये बिनो काना कर बिन करम करे बिधिनाना आनान राहित सकाल रस भोगी विनो बानी बकता बड़ जोगी महाँ पुरूषय कहें छे कि परमात्माने हाथ न थी पग न थी मस्तक न थी ते निराकार छे एवा सर्व व्यापक चैतन परमात्मा ए आउक्थी देखाता न थी पन बुद्धिती ज अनुभवाईची एटले साकार परमात्मा साथे प्रेम करो औने निराकार परमात्मानों ध्यान करो कारण एक चैतन परमात्मा ए अती सुक्ष्मा औने बहुज महान ची तो रामचरित मारस मैं प्रसंग छे के हनुमान जी महाराज लंकामो अशोक वाटी कामो सिताजी ने मल्या रामनी मुदरी कापी रामना कुशर्ताना समाचार कहया अने छेलले कहिँ के मामने भूख लागी छे कई खावान होय तो आपो तेरे सिताजी हे कही करे हनुमान तु आटले दुर्ती आभेऊ तो रस्तामो तने कोई खवडवनार मल्यू जंए तेरे हनुमान जी महाराजें बवश्रजवाब आप्यो के मान रस्ता मों जितला मड़ी खााबा वाड़ा जे मड़ी खावडावनार मड्यु झेtım सव प्रथम समपाती मड़यू तो कहस है खाई जाओ सुर्सा मड़ी तो कह estás खाई जाओ सिही का मड़ी तो कह खा जाओ अनियग छल्ले लंकी नियग मडि इडर्य गो clinicians खाई जाओ एटले मा जीवने तुरूपती तो तूज आपी शक्य आएम छी सीता ये भक्ती छे अने घ्रिवने शाची शानती आपी शक्य नथ प्रह्म्मरशी कहें छे कि तमने भले माटली देखाए मोरीनोल देखाएएट देखाएक कुलडो देखाए पणना युदे काई पण मने तो आ बदा मों माटी शिवाय बिजु कई देखातू ज न थी जम हज्जारों गड़ाओ मों माटी एक छे हज्जारों दागी नाओ मों सोनु एक छे तेमाई अब जो शरीडों मों चैतने परमात्मा एक जचे ए भाव मों जो वृत्ती पताई जाय तो जिवन दन्य बने जाये ची तो आजना पवित्र प्रसंगे सहेब जीना निमित्ते आप सर्वना जे नावा व्रश्ण मों दर्शन थाया ते बदल हुमने हुमारी जात्मे धन्यवाद भाढ़ूचू अने आनन्द माहगूँचू अटलू कही हुमारी वान प्रत्वताने स्वरूपना लक्ष्य राग्द्वेस रहित्ताई ने सम्वर्धित करवा सुंदर भूदाप्यो अवे अदलनी स्री नंदलाल जी ने विनंती करिशू के प्रासंगिक संक्षिप संबुदन करे आप स्री प्रकर देश्पक्त ने समाच्यवक तथा आरेसेश ना वरिष्ट प्रचारक पन्छो आप स्री पच्छास वर्षोती विशेशकरीने सिमावर्ति प्रदेशोमा पजनो अने सत्संग ना माध्यम्ती जन जाग्रन नी उत्तम सेवा बजावी रहा चो आप स्री ये उत्तम सिग्रक अवी तरीकेनी नामना प्राप्त करेल ची अनुस्ता साथे आप स्री दस वर्षकरता पन वदारे समय थी आत्म भावे जोडाये लाचो पुझ्या गुरुदेव स्री प्रत्य आपनो हम्मेशा अनन्य बक्ति भाव रहे लो अधरनिया स्री सुरेस्ति साथे पन अपना खूप सुंदर आत्मी संबंधो चे अधरनिया स्री नन्राद जी जै सद्गुरु वंदन आज के इस दिव्यायोजन में मन्चा सिन विभूतियों को प्रणाम और सामने विराजबान समस्त भक्तों को भी अंतर मन से प्रणाम कारकम की अपनी आपचारिक था के कारण शाय जिन्होंने मिरा नामी ले लिया है क्योंकि मूलतह अब तो आशीरवाद की जरुत है आचारिस्री की विराजबान है मुझे तो इतना ही इसमें से बार बार हिलोरे लेकर के इसमन हो रहा है धन्ने हैं सुरेज जी जिन्होंने मुझे सूत्र के साथ दस साल पहले मिलवा दिया और पहले दर्शन में ऐसी अनुभूती वीज़ों में व्यक्त भी नहीं कर सकता दर्श्य दर्श्य जगत की अद्वत अनुभूती ज्यान भक्ती और पवित्र तम समर्पित कर्म की निलिप्त एक सुन्दर सी मूर्थी का नाम है साहीब जी जो मैंने अपनी आँखों से देखा है बहुतों ने अपनी आँखों से देखा होगा और आज की तारीक में ये सारे ट्रस्टीज समस्त समर्पित लोग जिनके अंतर मन में उस भावधारा को आज की तारीक में और विबिन विवस्तों के माद्यम से लगातार चलाने के लिए संकल बदो करके ये रचना कर रहे हैं आने वाली पीडियों के लिए बहुत विलक्षन विशेव हो सकता है सच बात यही है जब यह भी मारा जी बोले थे अंतर मन से हर एक विशेव पर हमको स्वेंको ध्यान और अभ्यास वो तो करना ही पड़ेगा विलक्षन विभूती प्रारम के अंदर संक्षिप उनके जीवन चरित्र में बताए गया सामाने से परिवार के सामाने सा बालक उनी के लिए बोला गया ना कि क्या बोले थे सामा ने बालक चड़ी पेढ़ने वाला बालक मंदिन में चला और कहां से कहां पहुंच गया और उनके कृपास से हमको अमस्तर मिला है तो हम भी उनके पवित्रे स्मनन से कहीं से कहीं तक पहुँच रहे हैं पहुंस तो रही है नहीं तो आप यहीं नहीं पजारते समय किसके पास है किसी के पास नहीं है यह अंतर मन से जब जो चीज छूती है उसके लिए आदमी सब प्रकार का समय निकालता है ऐसी विभूती का बार बार इस बनन और दस वर्ष के अंदर पहली बार तो इन्हों ने बुलाया था अगली बार तो बुलाने के जरुती निए पढ़ती थी मैं स्वेम हिलोरी लेकर के खट-कट-कर के आ जाता था और मेरा परम सवाग्य है कि जब कुछ दिन जादा हो जाते तो साहिब सी स्वेम इनको बोलते थे सुरेजी को के वो पंची भी आया नहीं है उनका नजर रहती है सब पंचीयों पर सब के कल्यान के लिए और हम पर क्या और इसलिए बोलते थे कि बहुत दिन होगे बुलाओ और मेरा परम सवागे कहूं या क्या कहूं बहुत लंबे समय तक अनेकों बार फोन के मादम से उनका प्रेयरक आशिरवाद मुझे मिलता रहा और मैं खट करके तुरंत आने की कोशिच भी करता रहा बीच में कौनना के कुछ अक्र के अंदर गूमता में रहते लगाता लेकिने परस्थती अलग नंसे टार्ण कर गई अंतरमन से उस विभूती को प्रणाम करते हुए मैं एक सूत्र में केवल अपने भाव्यक कर रहा हूँ और मुझे विश्वास है कि आपकी भी अंतरमने वही भाव होगा और इसे ही साथ अपनी बात को विराम दूँगा नित्य बरस्ती रहे कृपा सद गुरु वंदन नित्य बरस्ती रहे कृपा सद गुरु वंदन चले साधना निरंतर साधना निरंतर अभ्यास निरंतर ये तो चली रहा ये निरंतर चलना ही पड़ेगा चले साधना स्री चरणों में सद गुरु वंदन इनी भावों के साथ उनको फिर से प्रणाम और आप सब का अभीनाद करते हूं मैं अपनी बात को विराम करता हूं जैस्ट गुर्वाण ओम अधनी स्री नंदाल जी द्वारा पुझ्य गुरुदेवना व्यक्तित्वना अनेक विद अध्यात्मिक पासावनों सुंदा संस्मरान करा व्यू हावे अधनिया पुझ्य भाईस्री आपनने उद्भोधन करे एवी अमसर्वयनी नंवर बिनंती अप्स्री शांथता सरलता सौम्यता नी मूर्ती इतले राज सोभाग आसरम साहिलाना प्रतिष्ठता परंपुझ्य बापुझ्य ना अध्यात्मिक वारसदार वा पुझ्य पुझ्य भाईस्री पुझ्य भाईस्री आ संसारिक उपादियोती अलिप्त थाईने परंपुझ्य बापुझ्य ये जे अध्यात्मिक्ता पीरसी तेने संवर्धित करी परमार्थ पंथे फालो बरी छिए देश विदेश मा सत्संग, स्वाध्याय, बक्ति द्वारा परमा अध्यात्मनी साथे स्वापर कल्यान नी उन्नत भावनाती प्रेराई आपसरी गामदत्तक, धर्तिकम प्राहत, पचास्ती वदारे स्कूलों नीर्मान, कन्याशाळा तथा होस्पिटालों नी स्थापना जेवी जन कल्यान नी अनेक विद प्रवरुत्यो द्वारा उत्कर करें स्था स्ष्वाओना प्रेलना प्रतिक चो परं पुझ्या गुरुदेवसरी प्रत्य नो पुझ्या भाव तन असंस्था साथे ximn ४ आपनो गनिष्ध प्रेम आनए वाच्तालिय सार्वे ने विदित छे आप सर्वे झान Calendar पुझ्यासरी अं तिया नेचुर्वत्यम अठ दिवस माते हता, त्या मने एक अडिशन पर एडिमिसन लिदू, के कोबा मारे प्रसंग मां गम्मे एम करीने हाजर थवानुचे, तमारे मने एडिमिट करो होई तो करो, न करो होई तो न करो। अडिशन पर एडिमिट थाई गईकाले छो कल्लाक नो अंकलेश्वर्थिया इया बाई कार ट्रावेल करी अटली तकलिफ भेठीने पन आपना प्रत्याना प्रेम, पुझ्य गुरुदेवसी प्रत्याना प्रेम अने मुमुक्षवातसल्य लागनी ने अनुसरी ने आफ श्र प्रतम बगवान माविर ने वंदन करूछू बगवान माविर ना आंतेवाशी शिश्या परमकुरुपाड़ो देव स्रीमत राजचंद्रजी ने वंदन करूछू आचार्य स्री केजिया इया बिराजमान छे अचार्य स्री शाथे नो आ बिजो प्रस्ण छे मढवानो मढवानो थाई चे अवावा फंक्षन नियंदर ना वटा फंक्षन मा पाण ए फंक्षन नियंदर पाण यमनो जे परिचय थायो यमा खरेकर एनी निर्भईता और एनी हिम्मत आ जोय और एमने आप्रतिये खूब खूब मानो पन थाई चे आउप्रान अनिया साथुपगवन्तों आ बंच पर बिराजमान सर्वे मात्माओ अब अब दू रिपीट करी स्था घण बदर टाइम जर्शे पाण आशिवाई अनेक जगिया ये थी आवेला सर्वे ने हूँ आत्म भावे वंदन करो है मारे चिटला मुद्धा आत्मान जी माते मघजमा राखी ने वात करवानिया थी ये बद अमुद्धा कवर आई एटले हवे ए बद्धी बाद मुँ छोड़ू छो के एनू काराण सुछे के परम्पुजी आत्मा नंजी नी जे प्रतिभाशी ए बद्धी बाजुती अईया व्यक्त थाए गेशन। पाण हवे स्मृती मा जे जूनी बाद छे ए करू के अत्यानना कितला वरश एतो नथी कई शक्तो पन घणा बदा वर्शों पेला कदाज आ आश्रम नी शर्वात थे लगभग ए समय है अमारा गुरुदेव और पुजी आत्मा नंजी नो एक सबंद बंदाण। कि अबने मात्मा हो जेरे जेरे पन मलेने तेयारे खाली आपने जोवानुछ। कि अबने जोवानुछ। कि अबने बंदाण। तो आम सामानिय आरीते कोई पन गणानी पूरुष्ने आपने ओडख्वावाए। आंत्री कृते ओडखवा वय तो मोहनिय कर्म और ग्णानावळणिय कर्म नो ख्षवप्षम्त वो जोई तो अंदर ते एक शक्ती आवे अने आपले ए मात्मा पुरुष ने वार्थी तो ओडखता वोई पने आंत्री कृते ओडखवानी एक ख्षम्त आवे अन्ने आरेते जे हुँ मारा गुरुदेव ना परिचेमा आये वो अन्ने एमनी ओडखान विशेश औने विशेश थती गई कि जे मारी आध्यात्मिक उन्टनाती माटे वो बड़वान साधन वनी गई एम आत्मा नंजी इमने पां आन्तरीक निते ओडखवा माटे तहीने में सतत प्रयतन करेलो जे अन्ने ए ओडखान पछी मने चोकस पने थाये गयुँके यही जे प्रगट चेतना चे ए चेतना किटला मुट्टा-मुटा कारियो करेला जे एन्ने केटली बदी शक्ति, के जे शक्ति द्वारा अटला वजा विशाण कारियो थया, अन्ने इमना अन्तिम्षमये, इमनो जे स्टेच्यू शे, इनना अनार्ण विदी वक्ते, अन्ने होए आ प्रशंगे पन मारे यहां उपस्ती द्रेवानु थयुँछे, ते हो खरेकर पाग्ये शाणी काणू छो, तो आत्मा नंजी, के जेनो आजे तो आत्मस्मृति मंदीर के जेनो उद्गाटन थावानु छे, तो इमना गुण मारे व्यक्त करवा होई तो के विर्थे करवा, अवे, तो मने हम लागे छे के हूं परम कुरुपाड़ो देव स्रीमद राज चंद्रजी ना वच्चन थीज, ए वाद रजुकरी शाकिश, एटले कुरुपाड़ो देव ना जे पत्रों छे, ए पत्रों दी अंदर ना जे कोटेशन्स छे, ग्रानी पूरुष माटे ना, गुरुदेव ना माटे ना, ए हूं लाओ छु, गुरु कोण के वाई, अकुर ग्रंथी शेदाई छे ते, एटले के नीर ग्रंध, पच्छी बिजु वच्चन छे, के आत्मा, अवे आतो अपड़ा बजाना माटे छे, के आत्मा अने श्रद्गुरु एकज समझवा, आ वाद विचार्थी ग्रहन थाई छे, ते विचार ए के दे नहीं, अथ्वा तो द तेने लगता बिजा भाव नहीं, पण सद्गुरु नो आत्मा एज सद्गुरु छे, जिने आत्मस्वरुप लक्षण थी, गुण थी, वेदन थी, प्रगट अनुभवियो छे, अने तेज परिणाम, जिना आत्मानु थयो छे, ते आत्मा अने सद्गुरु एकज समझव ए अनि अंदर कुरुपड दिवनी मुडवाच्छे, पच्छी एज वाद जर जुदी रिते, के स्रिमान पुर्षोतम, स्री शद्गुरु अने शंत, ए विशे अमने भेद बुद्धी छेज नहीं, त्रणे एक रुपच्छे, हवे जिनने आत्मा कल्यान साथ हुशे एना माटे, कुरुपड दिवनी वाच्छें छे, के तर्वाना कामी होए, पेली बाद तो एक तर्वाना कामी होवा जोई है, अनि श्रद्गुरु मड़े, तो कर्म टड़े, श्रद्गुरु कर्म टाड़वानों मडवान कारण से, कर्म बंधवाना कारणों मड़े, तो कर्म बंधाए, अनि कर्म टाड़वाना कारणों मड़े, तो कर्म टड़े। अवे जे अंत्रिक रिते ओड़खान था वियात्वाद श्रद्गुरु नी जे अंत्रिक दशा चे, और ये दशा नों प्रभाव, और ये प्रभाव के ओ चे, कि जो जीव, कोई पन जीव, श्रद्गुरु ना शरण मा आवे, इना प्रत्य द्रण, स्रद्धा, प्रतितीने विश्वास चे, ए खरेक्खर आंत्रिक रिते श्रमर्पित थाई चे, और पछे ये आग्णानों आराधन निष्ठा पुर्वक करे चे, तो पच्छी सू थाई, तो के सद्गुरु ना उपदेश विना, जीन नू श्वरूप समझाई नहीं, और श्वरूप समझाया विना, उपकार पड़ सो थाई, जो सद्गुरुना उब्देश जिन नो स्वरुप समझे तो समझनानो आत्मा परिणा में जिन दर्शाने पामें ह्ल्हे आ मार्ख जे मोक्ष मार्ख छे इना पायानी बाद जे कुरुपाडो देवे दर्शावी के देव अरियंत, गुरु निर्ग्रंद अने धर्मा क्योडी नो प्ररुपेलो ए त्रणेनी स्रद्धाने जैन्मा सम्यक्त्व कईव चे अवे आत्राण प्रत्यनी स्रद्धाने दवातावी पने ये त्रणमा सामानिय जीवाने माटे महत्व कोनू तो के मात्रक गुरु अश्रत हुआ थी देव अने धर्मनू बान नो तो पिला जीवने अश्रद गुरु मडवा थी ते देव अने धर्मनू बान थायो ते श्रद गुरु प्रत्य आस्था एज सम्यक्त्व आ आस्था जीवा ने जन्मरहन ना फेरा थी अनुक्रमे टाली दियेजा इटले जटली जटली आस्था इनने अपूर्वा पड़ू तेटलू तेटलू शम्यक्त्व तेटलू बम नू निर्मन पड़ू समझे आवु सांचु शम्यक्त्व पंबानी इच्छा अने कामना सदाने माटे राखवी पद्धा तरवाना कामी छिया यां बद्धा बेठेला छिया ये पोते आत्मकल्यानी भावना दा बदानी अंदर वत्ता ओछा अनसे तो रहेली जर्षे तो अगम अगोचर निर्वान मार्ग छे येमा संसे तो न थीज पोतानी शक्ती है शद्गुरुना आस्रेवी ना ते मार्ग शोद्वो अशक्या छे येम वारम वार देखाई छे एटलूज नही पन स्री शद्गुरु चरणना आस्रेए करी बोध बीजनी प्राप्ति थेवोई तेवा पुरुष्ने पन शद्गुरुना शमागम नू आरादन नित्या कर्तविया छे जगतना प्रशंग जोता एम जणाई छे के तेवा समागम अने आस्रेवी ना निरालंब बोध स्थिर्रेवो विकट छे आम तो सद्गुरु माटेना कुरुपाडो दिवना जे वच्चनों छेने इटला बता छेने के कल्लाको ना कल्लाको शुदी आपड़े ए वच्चनों उपर श्वाध्याई करिये तो चाली शके एटलुद नहीं पड़े नी अंदर आपने कितली बरी वस्तु तत्वग्णान नी और जिन्वट बरी वस्तु जानवा मड़े तो पहली बाद तो एके मारा अंतकरण नी अंदर चे भावना थे पुझ्यास्री नो दे पड़े और अलगबग बे वरश उपर नो श्मय थायो बढ़ पुझ्यास्री नी चेतना, अम बराबर जागरत रिये और मटए थे ने कितला बदा आयोज ओनवा संस्ता धौरा करवा मावया अले, अम सतत एक बाद पूरी ना थाय तरी वाद问题 शालू थाय जाय अब दा काम किटला जड़प्ती करी राया चे एत्तो एम ना प्रत्य एम नी पुझ्यस्री प्रत्य नी स्रद्धा पन अटला कारिया करवा थी आब दी प्रवरुती थी किकली बदी जागरती आउशे और मुमुक्षुः जे मुमुक्षव आ शंस्ता साते जोड़ायला चे इना तो प्रेम अने भक्ति पूर्व के पोता नु तुन कलियान करी शक्षे, पण अने नवा-नवा मुमुक्ष वह पन यहां आवी अने पोतानु कलियान साधी शक्षे, इतला मांते हैं, आप अधा आयो जको, तरुस्टीयो, कार्यकरो, अट्ट्लों बदू विषाड पाया पर जे कार्य कर यो ये बद्दा ने हों अन्त करने खोब खोब अभिननंद ना पोजों खोब खोब अभिनन्द ना पोजों ओह अहो ते सर्वोत क्रुष्ट शांत रस सुप्रतित कराव्यों इवा परंकृपडू सद्गुरु देव आ विश्वमा सर्वकाड तमें जैवंत वर्तो जैवंत वर्तो ओम अधरन्य पुझ्य बाइसरी निर्गरंथता आत्मा सद्गुरु नियक्षन थी संतने उलखवा माते नि अंतर द्रस्टी सद्गुरु महात्म्या अग्ना अराधन सम्यक्त्वता निर्वान मार्ग विगेरे पर सुंदर परमार्थ प्रेरक उच्सा प्रेरक मार्ग दर्शंत आपनो खुब खुब आबर आधरन्य पुझ्य आच्यार्य स्री विजय राज हन्सुरिष्वरेजी महाराज ने अमे बिनंति करिशु के आमोने भूधती उपकुरुद करें आप स्री नो जन्मा ओगनिसो बासेठ मातेयो स्वापर कल्यान नी भावना थी आप स्री ए ओग 3008, Hij Inkssa Pariyais svikári 2009 मा आप स्री आचार्य पदे अरुथ थया आप स्री महान आचार्य स्री नेみ existsuri स्वरेजी न संगमा छु आप स्री नि नम्रता, सररता, शासन प्रभावति नम्रता, सर्व दर्म असंभाव साथ है उदार्चरित विसार्द्रस्ट वंत ता भब्खतना औ नरंपूर आश्रम न अंजन शाला का प्रतिष्टा अस्ता निका पंच कल्यानक प्रसंगे डिसेंबर बेहजार एक्विस्मा प्रतिष्टा चारिय तरीके आप्सरी सरसंग पदारेल के जेमा देश विदेश्थी लगबग 10,000 मुक्षवे अपुर्व लाब लिदेलो अजन शाला का अने सूरी मंत्रती साते प्रभूनी प्रतिमा जिवनी प्रान प्रतिष्टा अगमुक्त विदिपूर्वक संपन थेयली आप स्री वर्तमान स्वाशन प्रभावक महापुरोसो नी हरोलमा आगवू औने बिसिष्टा चान दरावो जो आपना वसल युप्त्य व्यवार्थी औने स्री संगना हीत चिन्तक रुपे आप स्री अपार लोग चाहना संप्राप्त करीची वर्तमानमा अनेक संप्रदायोमा अने समाजमा सामुहिक रात्री भोजन निशेद स्वेच्छाय पढ़ाईची तेना मुळुमा आप स्री शरू करेल सामुहिक रात्री भोजन निशेद अभियानची जैन शासन नि आवनारी पेड़ी गुण संपन अने उत्तम संस्कार युप्त बने तेना माटे पन आप स्री सतत प्रयत्न शिल चो समग्गर गुजरातना जैन परिवारोना आवश्यक्त दरावता विद्ध्यार्थियोने शिक्षन माटे आर्थिक सहाई प्रदान करीने तथा साधर्मिक पगभर बने ते माटे जीत नामनी संस्ताना आप स्री प्रेलना दाता अने पथ दर्शक पन छो आप स्री मुंबय मा विविद्ध परमार्थ प्रेरक संग्ठनो रच्या चे अने बव्य रथ यात्रा जेवा स्वामुहिक शाषन प्रभावनाना अनेक सत्कारियों मा सक्री प्रण योगदान आपी रहा चो तपा गछि अस्थविर्समिती ने पण स्क्री पने आप स्री मार्ग दर्शित करी रहा चो कहवाएंचे के जेम्ना भाग्यानो वद्ध होई त rheमने तिया लक्षमिजी पदारे पन जेना परम भाग्या नो उदय होई तेमने त्या सत पुरुषो, आचारियो, संतो अने महात्माओ पधारे पन जयमना एना थी पन विशिष्ट विशिष्ट सवभाग्या नो अने पुणिया नो उदधय होय तेवा विरल भाग्या शार्यों ने तेमना सनिध्य, दर्शन अने आशिर्वचनों नी प्राप्ति थाई छे आजे आपनो परम सवभाग्या छे के पुझया अचारिया महराज स्री आपना कोबा अस्रम मा पुझया गुरुदेव स्री आत्मा नंजी ना जीवन कवन रूप आत्मस्वुरुती मंदिर ना मंगल उदगाटन प्रशंगे अशिर्वचनों ती लाभानमित करवा सह संग अने पुझया तत्वाहंस्ती महराज ने अत्यन भक्ति भावती स्वविने वंदना करियेशी अवे अपने पुझया अचारिया महराज स्री ने प्रार्थना करिशु के अमोने बोध्ती अनुग्रहित करूुप